ठीक है, आपका न्यू चैप्टर है, ध्यान देना। आ, लंबी क्लास तो जब तक इंटरनेट का इशू सॉल्व नहीं होता तब तक तो हम क्लास ले ही रहे हैं, जब तक चल रहे हैं इंटरनेट से। राइट इशू एंड बोनस, ये अलग अलग ना, एक्चुअल में देखा जाए तो ये अलग अलग दो कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अभी हमने शेयर कैपिटल के सारे क्वेश्चंस लगभग मैंने डाल दिए थे। एक राइट इशू है और एक बोनस इशू है, ठीक है। सर राइट इशू को आपको अलग समझना होगा और बोनस इशू को अलग समझना होगा। सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं, what is the right issue. What is the right issue? होता क्या है राइट इशू में? राइट इशू में होता क्या है? CBCS, NPS syllabus same. CBCS के बच्चों का सीबीसीएस के अकॉर्डिंग ही पढ़ाया जा रहा है और एनईपी को एनईपी के। आप उसके चक्कर में मत पड़िए कि मेरा सेम है कि उसका अलग है। आपके पास जो कंटेंट डिलीवर्ड होगा वो आपके सिलेबस के हिसाब से होगा। जैसे मान लेते हैं एक एक्स, वाई और जेड लिमिटेड एक कंपनी है, ठीक है। नाउ जब एक्स वाई जेड लिमिटेड है और इसने डिसाइड किया, जैसे हमने पिछले चैप्टर में देखा, इसने डिसाइड किया कि हम शेयर को क्या करते हैं सर, शेयर को हम करते हैं इशू। इसने डिसाइड किया कि हम शेयर को करेंगे इशू। जब शेयर को इशू करने का इसने फैसला लिया तो इसने मान लो अपने आप को जो इसने रजिस्ट्रेशन करा रखा था ना, रजिस्ट्रेशन जो रजिस्ट्रेशन को कौन सा कैपिटल कहते थे हम, याद होगा आपको, दैट इज ऑथराइज कैपिटल। वो मान लो पचास हजार शेयर से इसने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाया, लेकिन इस शेयर में से सिर्फ और सिर्फ इसने दस हजार शेयर पब्लिक को दिए रजिस्ट्रेशन के बाद पहली बार। तो इसको हम बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर, जिसको हम बोलते हैं आईपीओ, ठीक है, इसको हम बोलते हैं आईपीओ। आपने आईपीओ का नाम सुना होगा, इनिशियल पब्लिक ऑफर। अब कंपनी ने पहला क्वेश्चन रेज होता है कि सर ऐसी क्या कंपनी ने जब अपने आप को रजिस्ट्रेशन पचास हजार शेयर से करवाया तो फिर दस हजार ही क्यों इशू किए, उन्होंने पचास क्यों नहीं किए? तो इसका जवाब बहुत ही सिंपल है, क्यों ऐसा करा कंपनी ने, क्योंकि कंपनी को जितने फंड्स की नीड होती है सिर्फ उतने शेयर ही इशू करती जाती है। ऑथराइज कैपिटल एक ऐसा कैपिटल है जिसको कंपनी एक बार रजिस्ट्रेशन करा लेती है और उसमें से फिर थोड़े थोड़े से पार्ट्स को क्या करती है, यूज करती रहती है, थोड़े थोड़े से पार्ट्स। सर फिर रजिस्टर भी थोड़े थोड़े करा लेने चाहिए, क्योंकि हम जब रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, जब कभी भी इसको मुझे चेंज करना होगा, यह है रजिस्टर्ड कैपिटल, जब चेंज करना होगा तो मुझे मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को अल्टर करना पड़ेगा।
और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को अल्टर करने के लिए बड़ी सारी समस्याएं होती है, शेयर होल्डर की मीटिंग बुलाना, अप्रूवल लेना और बहुत सारी चीज़ों को ध्यान रखना पड़ता है। तो हम इस झंझट में ना पड़ के एक बार हम ज़्यादा नंबर ऑफ शेयर्स ऑथराइज करा लेते हैं, फिर उसमें से हम धीरे-धीरे जो है शेयर्स को इशू करते रहते हैं ताकि हमें हमारा मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का कैपिटल क्लॉज को अल्टर ना करना पड़े। सिर्फ ये पर्पस है भाई। अब इसने इशू कर दिया। अब इशू जैसे ही किया तो कंपनी का जो ऑनर होगा, तो हमेशा आपको याद होना चाहिए कंपनी का जो ऑनर होता है वो कौन होता है? Share holder. कंपनी का ऑनर कौन होता है? तो अभी फिलहाल के लिए जितने भी शेयर होल्डर, दस हजार शेयर होल्डर ही कंपनी के मालिक हैं। हालांकि कंपनी ने अपना रजिस्ट्रेशन किससे करा रखा है सर, लेकिन कंपनी के शेयर्स की मालिक की बात करूं तो कितने होंगे? दस हजार ही मालिक, क्योंकि जितने मार्केट में शेयर होते हैं वही ऑनर होते हैं। बाकी चालीस हजार तो इशू ही नहीं है तो ऑनर थोड़ी होंगे। यानी अब जो भी काम करना चाहिए, ये ऑनर है तो इससे पूछ के करना चाहिए। जो भी काम करना चाहिए ऑनर के बिना पूछे कोई काम तो हो नहीं सकता। अब कंपनी का मन ऐसा किया कि एक काम करते हैं यार, चलो हमारे पास पचास में से हमने दस तो पहले इशू कर ही दिए। अब कंपनी को ठीक पाँच साल, सात साल या कुछ समय के बाद और फंड की जरूरत पड़ी, तो कंपनी ने डिसाइड किया कि और अगर फंड की जरूरत पड़ी है तो हम एक काम करते हैं, हमारे पास तो अभी कितने फंड में शेयर पड़े हुए हैं, चालीस हजार शेयर है ना हमारे पास, पचास में से दस इशू किए तो, तो इसमें से एक काम करते हैं, चार, आ, चार हजार और शेयर इशू करके उस फंड का इंतजाम कर लिया जाए। और बाकी अभी क्या कंपनी के पास शेयर है, कितने शेयर है? छत्तीस हजार कंपनी के पास स्टॉक में शेयर है, जिसको हम कह सकते हैं नॉर्मल। तो चार हजार शेयर का क्या करना चाहिए सर, और इशू कर दिया जाए। तो अब ये पहली बार शेयर जब इशू हुआ तो इसलिए इसका इनिशियल वर्ड आ गया। अब इसके बाद हुआ तो बस इनिशियल के जगह पे ये एफ आ जाएगा, यानी फर्दर के बाद के लिए हम वर्ड यूज करते हैं फर्दर, और इसका नाम पड़ जाता है एफपीओ। इसका नाम क्या पड़ गया, यानी पहली बार जब शेयर इशू होगा तो आईपीओ, और जब दूसरी बार शेयर इशू होगा तो क्या बोल देंगे, एफपीओ। तो पहले तो फंडा समझो सर, आईपीओ क्या है और एफपीओ क्या है। आईपीओ कंपनी पहली बार शेयर इशू कर रही है, एफपीओ बाद में। यानी कंपनी अगर मान लो इसमें से भी अगर कंपनी दस हजार शेयर और इशू करना चाहेगी तो उसको क्या बोलेंगे हम, एफपीओ। वो एफपीओ के ही काउंट होगा। समझ में आई यहां तक बात? अब भाई जब कंपनी शेयर इशू कर रही है तो कंपनी का अधिकार मतलब इनकी इससे बिना पूछे, यानी सबसे पहले ये शेयर इसी को ऑफर किया जाएगा।
क्योंकि इससे पूछा जाएगा शेयर होल्डर हम ना बाहर वालों को कंपनी में अभी नहीं ला रहे, पहला अधिकार क्योंकि ऑनर आप हो तो हम चार हजार और शेयर इशू करने जा रहे हैं, क्या आप ये शेयर लोगे? किसको बोला गया? कौन से शेयर होल्डर को? पुराने शेयर होल्डर को। और जो पुराना शेयर होल्डर होता है उसको पता है क्या बोलते हैं? एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर। उसको क्या बोलते हैं? Existing share holder. Existing share holder से पहले पूछा गया कि हम ये शेयर मार्केट में इशू करेंगे, बट अभी हम मार्केट में ये शेयर इशू नहीं कर रहे हैं, पहले हम आपसे पूछ रहे हैं कि आप ये शेयर लेंगे तो हम मार्केट में क्यों जाएंगे, ठीक है। तो अगर इन्होंने मना कर दिया, इन्होंने अगर मना कर दिया तो हम किसको बेचेंगे? ये फिर चला जाएगा किसके पास? आउट साइडर के पास जाएगा। समझे बात? अब मुद्दे की बात है, यानी इस शेयर्स को खरीदने दो व्यक्ति हैं यहाँ पे, एक तो पहले से शेयर होल्डर है और एक पब्लिक है। एक ये पब्लिक हो गया, आम पब्लिक, और एक पहले से शेयर होल्डर है। कंपनी को जब दोबारा शेयर इशू करना होगा तो इस दोबारा शेयर इशू जो किया जाता है उस पर पहला हक किसका होगा? पुराने वाले शेयर होल्डर का या फिर पब्लिक का आएगा? पहले को। तो इसका मतलब इस शेयर्स को खरीदने के लिए जब ये वाले शेयर्स हैं तो इसका राइट नाम आ गया। राइट का मतलब क्या होता है? अधिकार। राइट का मतलब क्या है? अधिकार। यानी वो शेयर पे अधिकार किसका होगा? एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर का। तो इसको right issue करेंगे। अब इसने बोल दिया नहीं भाई नहीं, हम नहीं लेंगे, तो वो फर्दर फिर किसके पास जाएगा? पब्लिक के पास, जो किस नाम से कॉल होगा? एफपीओ के नाम से। अब दोनों में फर्क है, एक मालिक और इनमें फर्क रहता है थोड़ा सा। क्या फर्क रहता है? पब्लिक को हम दस वाला शेयर बारह में बेच रहे हैं मान लो, लेकिन एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को right issue कई बार दस के जो बाहर वालों को बारह में देंगे, शायद इनको हम ग्यारह रुपये पचास पैसे में ऑफर कर दे कंपनी। होता है ना पुराने ग्राहक को थोड़ा सा सस्ता सामान देना, तो वो तो right issue क्या है? Right issue हमारे इसके अंदर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, नॉर्मल जनरल एंट्री वैसे ही होना है। Bank account debit to share application, share application account debit to share capital, allotment basic forfeiture वगैरह जो भी था वही रहना है। बस यहाँ कॉन्सेप्ट आ गया right issue, तो जो बीइंग होगा उसके अंदर सिर्फ right issue का डिस्कशन किया जाएगा, बाकी right issue का जनरल एंट्री में कोई कॉन्सेप्ट नहीं आता। तो हमने मैंने कहा कि सबसे पहले हम ना कॉन्सेप्ट समझते हैं, तो आपको right issue समझ में आ गया होगा। Right issue है क्या? ये एक तरीके का नॉर्मल शेयर ही है, बस ये पहली बार इशू नहीं किया गया, पहली बार के बाद में इशू किया गया। और अगर मैं बोलूं right issue की एंट्री करो तो इसका मतलब इस शेयर को कौन खरीद रहा होगा?
वही खरीद रहा है, उसी के लिए एंट्री करे जा रहे हैं। समझ में आई बात आपको? बिल्कुल एफपीओ एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को मार्केट प्राइस से कम पे दिया जाता है, ऐसा रूल नहीं है कि कम पे ही दिया जाना चाहिए, बट दिया जाता है, एक कस्टम चल रहा है, एक तरीके से रिवाज कि भाई ऐसा है। अब कोई पुराना शेयर होल्डर ऐसा कहीं नहीं बोल सकता कि मुझे सस्ते में देना पड़ेगा, ऐसा कोई लॉ नहीं है। वो एक कस्टम है कि भाई पुराने वाले को थोड़ा सा सस्ता दे दो ताकि जल्दी हमारे शेयर सब्सक्राइब हो जाए। तो अगर मैं right issue की बात करूँ, हमारे सामने एक क्वेश्चन है right issue का जिसके दो पार्ट हैं। इसके सवाल मैं करके दिखा देता हूँ, देखोगे तो कुछ आपको पता ही नहीं चलेगा कि right issue का क्वेश्चन है कि किसका क्वेश्चन है, सिंपली हो जाएगा ये क्वेश्चन। कहता है Sai enterprises have a subscribed capital चार हजार इक्विटी शेयर सौ रुपए का एक है, और कंपनी डिसाइड यानी कंपनी के सब्सक्राइब्ड कैपिटल है, कितने सब्सक्राइब्ड, पच्चीस सौ इक्विटी शेयर सत्तर रुपए पर share receive are forfeited, non payment of final call, reissue forfeited share एक सौ बीस। यानी कंपनी ने पहले कभी चालीस हजार शेयर बेचे हुए हैं, जिसमें से कहानी ए बोलता है कि भाई कंपनी के पास पच्चीस सौ ऐसे शेयर थे जिसमें से सिर्फ सत्तर रुपए पैसे मिले थे, और एक शेयर की कीमत कितनी लगा रहे हैं ये, सौ में से मात्र सत्तर रुपए ही मिले हैं, तो बाकी के तीस नहीं दिए, नॉन पेमेंट फाइनल कॉल। तो इसका अगर मैं सिनेरियो बनाऊं तो भैया हमारे जो शेयर हैं वो शेयर कितने हैं सर, शेयर जो है दैट इज पच्चीस सौ शेयर, और हमारा सौ रुपए का जो प्राइस है, इस सौ रुपए में से इनका कहना है कि हम सत्तर रुपए तो रिसीव कर चुके हैं और फाइनल कॉल रहा होगा तीस का जो हमें नहीं मिला, और इन सभी शेयर्स को हमने फिर से री इशू उठा के कर दिया, और री इशू कितने का कर दिया मैंने, एक सौ बीस। तो यहाँ पहले वाले पॉइंट में से कहीं से आप नहीं कह सकते सर ये तो right issue की बात चल रही है, ये तो right issue की बात ही नहीं है, ये किसकी बात है, नॉर्मल शेयर फोरफीचर की बात है ये तो। समझ रहे हो यहाँ तक बात। अगले पॉइंट में कहता है a right issue has been made in the ratio one fully paid up for every five share holder. और हमेशा याद रखिएगा right issue हमेशा हर किसी को मैंने बोला कि भाई तुम्हारा राइट है तो एक सर्टेन, क्योंकि पहले दस हजार है, अब दस हजार लोगों को मैं चार हजार का राइट दे नहीं सकता, चार हजार मैं दस हजार लोगों में नहीं बांट सकता, तो हम वहाँ पर रेशियो में देते हैं, जिसके पास चार है उसको एक देंगे, इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या कहता है, जिसके पास एक शेयर है, एक शेयर, सॉरी एक शेयर हम देंगे आपको, और आपके पास होना कितना चाहिए, पांच। अगर आपके पास पांच है तो आपको शेयर एक राइट दे देंगे कितने खरीदने का, एक। मजबूरी है क्योंकि इतने शेयर नहीं है। अगर आपके पास दस शेयर है तो आपको कितने शेयर खरीदने का राइट मिलेगा, दो मिलेगा। लेकिन आपके पास तीन शेयर है तो आपको शेयर राइट खरीदने का नहीं मिलेगा वहां पे। समझ में आई बात आपको? तो कहता है एंड प्रीमियम पच्चीस रुपए पर शेयर गिव जर्नल एंट्री, और प्रीमियम भी लेंगे। तो पहली एंट्री में पहले तो इसकी करूं ए पार्ट की। ए पार्ट की एंट्री कैसे होगी आपकी sir? Equity share capital account debit. अब देखो हमारा ये दूसरा चैप्टर चल रहा है, लेकिन स्टार्ट कहाँ से हुआ? शेयर फॉरफीचर, यानी इसके लिए पहला चैप्टर आना बहुत जरूरी है। कुछ बच्चे बोलते हैं सर ये वाला चैप्टर नहीं किया अगला कर लेंगे तो चल जाएगा, तो अब सारे चैप्टर लिंक होंगे। और टू शेयर फॉरफीचर और टू कॉल्स इन एरियर, तो ये तो सौ रुपये के हिसाब से आ जाएगा भाई, पच्चीस सौ सौ रुपये यानी ढाई लाख, और ये आ जाएगा पच्चीस सौ इंटू में सत्तर सत्तर, और ये आ जाएगा भाई पच्चीस सौ इंटू तीस,
One seventy five.
One seventy और ये सेवेंटी फाइव। ये तो लो हो गया फोरफीचर। सवाल ने कहा इन सभी शेयर को री इशू भी किया जाए, तो री इशू किया जाएगा तो बैंक बीइंग वही रहेगा जो पहले हमने सीखा है, बैंक अकाउंट डेबिट। सर बोलता है कि हम जो शेयर को 120 में बेच देंगे तो 2500 शेयर इंटू में 120 और to equity share capital to security premium, तो ये तो आ जाएगा हमारा ढाई लाख सौ रुपये के हिसाब से, और ऊपर आ गया तीन लाख, और ये पचास हज़ार रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम आ गया। कैसे सर सिक्योरिटी प्रीमियम? पच्चीस सौ इंटू बीस रुपये एक्स्ट्रा ले रहे हो ना आप, तो ये। और ये कैसे आ गया सर? आप फेस वैल्यू ही रख सकते हो, इससे ज़्यादा तो रख ही नहीं सकते। ये लो, ये हो गया फोरफीचर और री इशू। जब फोरफीचर और री इशू दोनों हो जाता है तो हमें कैपिटल रिजर्व को चेक करना पड़ता है। तो ध्यान दो, कैपिटल रिजर्व में नुकसान कुछ नहीं है तो सारा का सारा कहाँ पहुंच जाएगा हमारा? कैपिटल रिजर्व में। तो कैसे करेंगे सर कैपिटल रिजर्व की बात? तो sir share forfeiture to capital reserve. क्या हमने इसमें से अभी तक कोई भी right issue की एंट्री करी? जवाब नहीं, अभी तक कोई भी right issue का डिस्कशन नहीं है पहले पॉइंट में। तो ये हमारा पॉइंट नंबर ए खत्म हो जाता है। ठीक है, अगले पॉइंट में कहता है भैया right issue किया, तो right issue में बस आपको नंबर निकालना पड़ता है। इसने क्या कहा कि भैया जिसके पास पांच शेयर है उसको एक देंगे, तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे?
अब ध्यान से देखो तो total number of share subscribe हो चुके हैं कितने, तो यानी ये पहले ही बिक चुके हैं चालीस, तो इन्हीं को तो राइट दूँगा मैं। तो चालीस को मैं अगर पाँच की बात करूँ तो कितने शेयर, मैं सिर्फ आठ हज़ार शेयर right issue कर सकता हूँ। देखिए, क्योंकि जो मांगेगा पाँच उसको मिलेगा एक, तो अगर डिवाइड इंटू डिवाइड पाँच कर दें तो नंबर ऑफ शेयर्स पता चल जाएगा। तो आठ हज़ार शेयर ही मैं क्या कर पाऊँगा यहाँ पे सर, right issue कर पाऊँगा, सिर्फ और सिर्फ आठ हज़ार शेयर। यहाँ तक क्लियर हो पा रहा है आपको? सर आठ हज़ार शेयर री इशू करना है और वो भी मैं कितने का बेचूँगा, पच्चीस परसेंट प्रीमियम पे, यानी एक सौ पच्चीस में। जर्नल एंट्री इसके अंदर ज़्यादातर right issue ऐसा नहीं होता कि एप्लीकेशन अलॉटमेंट ये नहीं करते, वो एक साथ पैसे लेके आ जाओ। तो एंट्री क्या करेंगे सर, एंट्री करेंगे बैंक अकाउंट डेबिट, सीधा बैंक में पैसा आ जाएगा। बैंक अकाउंट डेबिट कितने सर, आठ हज़ार इंटू में वन ट्वेंटी फाइव, तो आठ हज़ार इंटू वन ट्वेंटी फाइव कितने हो जाते हैं,
एक
दस लाख।
हम्म।
दस लाख नहीं होगा, अच्छा हाँ ठीक है, दस लाख और टू शेयर एप्लीकेशन दस लाख। सर इसका बीइंग क्या होगा, बीइंग राइट,
नीचे वाले में।
क्यों
क्योंकि आपने एस पी में भेजा है ना।
नहीं, अभी तो पहली एंट्री है ना, तो, तो दूसरी एंट्री में करेंगे। बीइंग right issue issued, ठीक है। अगली एंट्री करो आप sir, share application to equity share capital to security premium sir कितने आ जाएँगे सर, दस लाख, अब आठ लाख और दो लाख, बस हो गया right issue डन। इसमें और हमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। तो right issue आप देखोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा। Right issue में सबसे पहले मेन क्या हुआ, नंबर निकालना, और नंबर आपको बताएगा किस रेशो में दिया जा रहा है। पाँच के बदले तीन है, अगर पाँच के बदले तीन बोलता तो हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं पाँच के बदले तीन में बताओ, हम चालीस हजार लिखते हैं और डिवाइडेड बाय पाँच और गुणा में तीन कर देते हैं। यहाँ पे भी गुणा में मैंने एक लिखा हुआ है, लेकिन दिख फायदा नहीं था करने का, मैंने नहीं लिखा, समझे। तो ये हो गया हमारा पूरा right issue. बताइए किसी को कोई दिक्कत? Right issue समझ में आया? एग्जाम में कभी भी क्वेश्चंस right issue का सिर्फ अकेला नहीं आएगा, वो मिक्स करके ही आएगा, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक ये क्वेश्चन भी हमारे पास right issue का है, इसको भी देख लेते हैं।
इसको मैं समझा देता हूँ, होमवर्क में दूंगा मैं आपको और इसकी वीडियो में डालूंगा। कहता है इशू शेयर्स कैप कबीर ने कंसिस्ट, कहता है कंसिस्ट कितने शेयर थे इसके पास, दो लाख इक्विटी शेयर, दस रुपए का एक। The company offer new equity share existing holder one is to one, one is to one का मतलब एक के बदले में एक मिलेगा आपको। वन इज टू वन का मतलब अगर आपके पास एक शेयर था तो एक right issue दे देंगे। The share ten rupees each offer to the minimum ten rupees payable as follow. बोलता है दस रुपए है, कैसे देना है भैया आपको, पाँच रुपए और पाँच रुपए, ये तो हो गया एप्लीकेशन पे, अलॉटमेंट पे पाँच और पाँच ये, यानी आपको दस वाला शेयर दिया जाएगा कितने में, बीस में। देखिए कहता है कि the equity share ten rupees each being offer at a premium ten rupees, मतलब दस वाले शेयर को मैं दस रुपए प्रीमियम पे दूंगा आपको। कहता है all share holder accept the offer, सभी शेयर होल्डर एक्सेप्ट कर रहे हैं, but one share holder holding 600 share paid full price on application. अब सबसे पहले तो नंबर ऑफ शेयर्स होल्डर की अगर मैं बात करूं तो दो लाख शेयर था, वन इज टू वन का रेशियो था, इंटू वन करोगे तो दैट इज दो लाख शेयर ही आपको इशू करना है, ठीक है। इसमें से कहता है एक शेयर होल्डर जिसके पास 600 शेयर थे उसने क्या करा, पूरे पैसे दे दिए एक ही बार में, बीस रुपए दे के खत्म करें एप्लीकेशन पे उसने। अनदर शेयर होल्डर जिसके पास 400 शेयर थे फेल टू पे अलॉटमेंट, और वो अलॉटमेंट देने में फेल हो गया और उसके फिर फोरफीचर हो गए। द फोरफीचर शेयर फिर मैंने आठ हजार रुपए, अब यहाँ पे आठ हजार रुपीस है, आठ हजार रुपीस नहीं लिखा, पेड कह रहा है ना, रुपीस है, आठ हजार रुपए में हमने कैश में इशू कर दिया। तो नॉर्मली आप अगर इसको सोचोगे ना कि सर ये right issue का सवाल है तो शायद आपको थोड़ी सी दिक्कत लगे, लेकिन आप सोचोगे सर ये नॉर्मल सवाल शेयर्स कैपिटल का है तो आपको लगेगा वही है। सिंपली आप पहली एंट्री करोगे bank to share application, share application to share capital. फिर लेकिन ध्यान ये रखना है कि बैंक में जब पैसे आएंगे आपके तो यहाँ पे दो लाख शेयर है तो आपको ऐसे पेमेंट लेना पड़ेगा, दो लाख को दो टुकड़े में बांटना पड़ेगा। एक तो जो सारे पैसे दे रहा है दैट इज सिक्स हंड्रेड और इसमें से माइनस हो गया वन नाइन्टी नाइन फोर हंड्रेड। ये वाला बंदा तो बीस दस रुपए दे के जाएगा हमें और ये वाला बंदा दे के जाएगा बीस रुपए। तो इनको अगर जब आप टोटल करोगे तो वो टोटल आपके पास एक बार में पेमेंट आएगा। जैसे इसके आगे बारह हजार और इसके आगे हमारे एक निन्यानवे, ये बताइए समझ में आया? पहली एंट्री ये, आगे एडजस्टमेंट करते जाएंगे, हो जाएगा क्या सर? एक सौ पच्चीस को मल्टीप्लाई क्यों किया, कौन से सवाल में एक सौ पच्चीस किया था मैंने? एक सौ पच्चीस क्योंकि कह रहे हैं ना पच्चीस रुपए प्रीमियम पे इशू है, तो सौ रुपए का तो फेस वैल्यू और पांच पच्चीस रुपए का आपका प्रीमियम।
इसके बाद बोनस की बात करेंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत है बताइए फटाफट।
ये सर प्रीमियम अलॉटमेंट और एप्लीकेशन दोनों पे है।
हाँ
अलॉटमेंट और एप्लीकेशन दोनों पे प्रीमियम।
हाँ देखो बोल रहे हैं ना, ये एप्लीकेशन पे पाँच तो उसके होंगे और पाँच प्रीमियम के, और ये पाँच उसके और पाँच प्रीमियम, दोनों जगह, दो जगह प्रीमियम रखा गया है। ठीक है, ये रहेगा होमवर्क में, सिर्फ मैं समझाता जाऊंगा और होमवर्क वाले क्वेश्चंस आपको अलग से वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए अगले कॉन्सेप्ट हमने देखा यहाँ पे सर दो कॉन्सेप्ट था जिसमें से एक कॉन्सेप्ट हम कवर कर चुके हैं, that is
Right issue.
Right issue.